दोस्तों, स्वागत है आपका एक नए वीडियो में। आज kaksha 8 Itihaas Vishay का पाठ 2 पढ़ेंगे, जिसमें पढ़ेंगे भारत में अंग्रेजी राज्य की स्थापना। इसके पहले आपने देखा यूरोपीय शक्तियों का भारत में आगमन में किस तरीके से यूरोपीय लोग यहाँ आए और व्यापार शुरू किया, किले बनवाए, सैनिक बल एकत्रित किए और धीरे-धीरे पूरे साम्राज्य को विस्तार करने में लग गए। तो इस साम्राज्य का विस्तार कैसे हुआ, तो आइए वीडियो को शुरू करते हैं। अंग्रेज फ्रांसीसी व अन्य यूरोपियों की तरह भारत में व्यापार करने के लिए आए थे, लेकिन धीरे-धीरे भारत में अपना राज्य स्थापित कर लिया। इसके लिए उन्होंने कौन-कौन से तरीके अपनाए, आइए इन्हें जानें। 18वीं शताब्दी में मुगल साम्राज्य की शक्ति क्षीण होने पर भारतीय एवं क्षेत्रीय शासकों ने अपनी स्वतंत्र सत्ता स्थापित कर ली थी। इसमें बंगाल में पहले बिहार और उड़ीसा भी आते थे। अवध, हैदराबाद, मैसूर और मराठा प्रमुख थे। मुगल बादशाह का नियंत्रण नाम मात्र का रह गया था। इसी सदी में यूरोप में फ्रांस और इंग्लैंड के बीच विश्व में उपनिवेशों व व्यापार से ज़्यादा मुनाफा कमाने के लिए कई वर्षों तक निरंतर युद्ध होते रहे। इन दोनों देशों में व्यापारी इतने अमीर हो गए थे कि अपने-अपने देश के शासन में भी इनका बोलबाला था। यहाँ तक कि इंग्लैंड और फ्रांस के राजा अपने-अपने देश की कंपनियों का पूरा समर्थन करते थे और उन्हें मदद भी देते थे। ऊपर एक शब्द दिया गया है उपनिवेशों। यहाँ ग्रीन बैकग्राउंड में दिया गया है उपनिवेश राज्य क्या हैं और यह दूसरे देश की उन्नति में किस प्रकार सहायक होते हैं, इसे जानें। जब एक देश जैसे इंग्लैंड के लोग किसी दूसरे देश जैसे भारत पर अपना वर्चस्व स्थापित करते हैं, तब दूसरा देश पहले देश का उपनिवेश राज्य बन जाता है। पहला राज्य दूसरे राज्य का सर्वेसर्वा मुख्य देश बन जाता है। मुख्य देश उपनिवेश राज्य के सभी संसाधनों का प्रयोग अपने हित में करता है, जिससे मुख्य देश अर्थात पहला देश उन्नत करता चला जाता है, जबकि दूसरा उपनिवेश देश अवनत की ओर जाने लगता है। यहाँ दिया है टॉपिक, भारत को अंग्रेजों ने अपना उपनिवेश राज्य क्यों बनाया। पहला पॉइंट है इसमें, इंग्लैंड में औद्योगिक क्रांति के दौरान कारखाने लग गए थे, अतः वह भारत को सिर्फ कच्चे माल की पूर्ति का साधन बनाना चाहते थे। साथ ही इंग्लैंड अपने यहाँ का बना सस्ता कपड़ा और दूसरा सामान भारत को ऊंचे दाम में बेचना चाहता था, जिससे वे भारत में बुना कपड़ा यूरोप में बेचकर मालामाल होते रहे।
इसका तात्पर्य है कि अंग्रेज भारत से कच्चा सामान ही नहीं यूज करना चाहते थे, बल्कि उसके साथ साथ अपने यहाँ पक्के सामान अर्थात बना हुआ मशीनों द्वारा कपड़ा भी भारत को ऊंचे दाम पर बेचना चाहते थे। जैसे कि पहले भारत के लोग कपड़ा जो बुना जाता था भारत में, यूरोप के बाज़ारों में बेचकर ऊंचे दाम पर आते थे और मालामाल होते रहते थे। दूसरा पॉइंट है, वे भारत में कई ज़रूरी फसलें उगवाकर उन्हें दूर दूर बेचते थे, जैसे नील, पटसन, अफीम, गन्ना, चाय, कहवा। तीसरा पॉइंट है, उन्होंने व्यापार की ये सब चीज़ें लाने व ले जाने के लिए भारत के महत्वपूर्ण क्षेत्रों में रेल लाइनें और सड़कें बिछानी भी शुरू किया। इसके लिए वे लोहा, कोयला आदि खनिजों की खदानें खोदना चाहते थे। वह जंगल से लकड़ी का व्यापार करना चाहते थे। चौथा पॉइंट है, यह सब करने के लिए उन्हें भारत में जगह जगह अपने अधिकारी रखने और भारत के लोगों पर अपना नियंत्रण बनाने की ज़रूरत महसूस हुई। यहाँ आगे दिया हुआ है येलो बैकग्राउंड में उद्योगों को बढ़ावा देने के लिए चलाए गए विशेष अभियान को औद्योगिक क्रांति कहते हैं। औद्योगिक क्रांति किसे कहते हैं? उद्योगों को बढ़ावा देने के लिए चलाए गए विशेष अभियान को औद्योगिक क्रांति कहते हैं। यहाँ ग्राफ द्वारा दिखाया गया है कि भारत में कपास की पैदावार करवाते थे वो, उसके बाद भारत से कपास अर्थात कच्चा माल इंग्लैंड भेजते थे और इंग्लैंड में कारखाने में कच्चे माल से कपड़ा बनता हुआ, उसके बाद अंग्रेज एजेंट भारतीयों को महंगे दाम में कपड़ा बेचते थे। यहाँ इसके नीचे लिखा हुआ है, भारतीय बुनकर विदेशी कारखाने का मुकाबला नहीं कर पाए। कारखाने में कपड़ा जल्दी बनता था तथा उसकी लागत भी कम आती थी, जबकि भारतीय बुनकर को हाथ से कपड़ा बनाने में काफ़ी समय लगता था तथा उसके कपड़े की बिक्री काफ़ी कम दाम में होती थी। इससे भारतीय बुनकरों की दशा खराब होती गई। ईस्ट इंडिया कंपनी नील, कॉफ़ी, चाय के बागान भारत में लगाती थी और इन फसलों को सस्ते दामों में खरीदकर अपने जहाज़ों से इंग्लैंड के कारखानों में भेजती थी। अंग्रेज इंग्लैंड के कारखानों से तैयार माल जैसे कपास से कपड़ा, चाय पत्ती, कपड़ा रंगने के लिए तैयार नील आदि जहाज़ों के माध्यम से भारत एवं यूरोप में अधिक दाम में बेचते थे। उन्होंने व्यापार की यह सब चीज़ें लाने व ले जाने के लिए रेलवे लाइन, सड़कें, दूरसंचार आदि की व्यवस्था की।
इससे व्यापार में तेजी आई और उनका दिन प्रतिदिन मुनाफा बढ़ता गया। यह सब करने के लिए उन्होंने भारत में अपने अधिकारी रखे और भारत पर अपना वर्चस्व कायम किया। यहाँ दिया है ब्रैकेट में, बच्चों आपकी समझ से मुनाफा कमाने के लिए पैसों का उपयोग किस प्रकार करना ठीक होगा? पैसों को घर में रखना ठीक होगा या बैंक में जमा करना ठीक होगा या सोना चांदी खरीदना या उद्योग धंधे लगाना ठीक होगा? ठीक होगा और क्यों? अपने विचार व्यक्त कीजिए और अपने अध्यापक से इसको समझिए। इसके आगे दिया हुआ है, भारत में ईस्ट इंडिया कंपनी और फ्रेंच ईस्ट इंडिया कंपनी व्यापार पर कब्जा करने के लिए एक दूसरे से लंबे समय तक लड़ती रहीं। एक कंपनी इस कोशिश में रहती कि वे दूसरे को भारत से खदेड़ कर निकाल दें। इसके लिए दोनों ही कंपनियां अपने अपने देश इंग्लैंड व फ्रांस से सैनिक बुलाने लगी। ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी की ताकत बढ़ाने में लॉर्ड क्लाइव का विशेष योगदान था। दूसरी ओर डुप्ले ने फ्रांसीसी कंपनी का नेतृत्व किया। यहाँ नया टॉपिक दिया हुआ है हेडिंग, जो कि भारत के राज्य और विदेशी कंपनियों की सेना, इसके बारे में हम पढ़ेंगे। भारत के राजा और नवाब अपना अपना राज्य बढ़ाने में और एक दूसरे पर हमला करने में लगे रहते थे। इनमें उत्तराधिकार संबंधी युद्ध भी होते थे और वे इन विदेशी कंपनियों की सहायता लेने में नहीं हिचकिचाते थे। दोनों कंपनियां इन झगड़ों में अपनी टांगें अड़ाने लगी। अगर कंपनी किसी राजा या नवाब का साथ देने को तैयार हो जाती और अपनी सेना उसके लिए लड़ने भेज देती तो उस राजा या नवाब की ताकत बहुत बढ़ जाती थी। यूरोपीय सेनाओं का बड़ा दबदबा था। यहाँ दिया हुआ है ग्रीन बैकग्राउंड में, यूरोपीय सेना के पास बेहतर नौसेना, तोपें और बंदूकें थीं। यूरोपीय सैनिक नियमित रूप से अभ्यास करते थे, जैसे परेड और ड्रिल के साथ अनुशासित भी थे। इन विशेषताओं के कारण यूरोपीय सेना का पलड़ा भारतीय सेनाओं से भारी रहने लगा। राजाओं की सैनिक ताकत बढ़ाने के बदले में कंपनियां उनसे व्यापार की कई रियायतें ऐंठने लगीं। राजा लोग कंपनी की सैनिक सहायता के बदले में उसे बहुत धन भेंट देते थे। यह धन कंपनी के व्यापार के काम आता था। कई बार कंपनी राजा से उसके राज्य का एक बड़ा इलाका भेंट में ले लेती थी।
उस इलाके के गांव शहरों से कंपनी लगान वसूल करती थी और लगान से मिले धन से व्यापार करती थी। इस तरह मिले धन से कंपनी अपनी सेना का खर्चा भी चलाने लगी। भारत में जमीन लेकर इन कंपनियों ने अपनी अपनी कोठियों की किलेबंदी भी की और भारत में एक दूसरे से कई युद्ध लड़े। इनके द्वारा दक्षिण भारत के कर्नाटक क्षेत्र में 1746 ईस्वी से सत्रह ईस्वी के बीच तीन युद्ध लड़े गए, जिन्हें कर्नाटक युद्ध भी कहा जाता है। अंत में 1760 ईस्वी में वांडीवास के युद्ध में फ्रांसीसी अंग्रेजों से परास्त हो गए और सिर्फ व्यापारिक कार्यों तक ही सीमित रहे। ये पीले बैकग्राउंड में लिखा है जो तीन युद्ध हुए थे 1746 से सत्रह ईस्वी तक, वो पहला युद्ध हुआ था कर्नाटक का पहला युद्ध कहलाता है, प्रथम युद्ध कहलाता है 1746 से 1748 ईस्वी में तक लड़ा गया। फिर दूसरा युद्ध कर्नाटक का जो था सत्रह सौ उनचास से सत्रह सौ चौवन ईस्वी तक चला। फिर तृतीय युद्ध का जो कर्नाटक का युद्ध था वो सत्रह सौ छप्पन ईस्वी से सत्रह सौ तिरसठ ईस्वी तक चला। यहाँ नया टॉपिक है राजाओं और नवाबों को अंग्रेजों से खतरा। कंपनी को भेंट देने और उनकी सेना का खर्च उठाने में भारतीय राजाओं पर बहुत बोझ पड़ने लगा। राजा व नवाब व्यापार के खिलाफ नहीं थे, परंतु वे अपने राज्य में किसी और की सैनिक ताकत नहीं बढ़ने दे सकते थे। उन्होंने कंपनी की सैनिक ताकत पर रोक लगाने की कोशिश की। अस्त्र शस्त्र सैनिक बल व किलेबंदी के सहारे होने वाला व्यापार कोई साधारण व्यापार नहीं रहा। भारत के राजाओं और नवाबों को यह बात बड़ी खतरनाक लगी कि उनके राज्य में किसी दूसरे देश के लोग सेनाएं रखें, युद्ध लड़ें, किले बनाएं और अपनी सैनिक शक्ति की धाक जमाएं। वे कंपनी की दूसरी बातों से भी परेशान रहते थे। यहाँ नया टॉपिक है ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी का भारत के राजाओं के राज्य से फायदा उठाना। यहाँ पहला पॉइंट है कंपनी के कर्मचारी अपना निजी व्यापार भी कर रहे थे। वे अपने माल को कंपनी का माल बता देते थे और कर नहीं चुकाते थे। इस तरह कंपनी तो धनवान हो ही रही थी, उसके कर्मचारी व अफसर भी निजी रूप से मालामाल होकर भारत से लौटते थे। दूसरा पॉइंट है कई भारतीय व्यापारी व सेठ थे जो कंपनी के व्यापार में मदद करते थे। वे भी अपने माल को कंपनी का माल बताकर कर देने अर्थात टैक्स से बच जाते थे।
तीसरा पॉइंट है, कंपनी की आड़ में राज्यों में लूटपाट, धोखाधड़ी हो रही थी। चौथा और लास्ट पॉइंट है, कंपनी कारीगरों से जोर जबरदस्ती से बहुत कम कीमत पर माल खरीदने की कोशिश करती रहती। दोस्तों, यह वीडियो आपके लिए काफ़ी उपयोगी रहा होगा। दोस्तों, आप वीडियो को लाइक करके, चैनल को सब्सक्राइब करके इस यूट्यूब फैमिली का हिस्सा बने। दोस्तों, आज का वीडियो यहीं समाप्त होता है। फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।